Hello friends, welcome to our YouTube channel. जैसा कि आपको पता है, आज 23 जुलाई को SSC MTS का कोई भी एग्ज़ाम नहीं है दोस्तों। ये वीडियो उनके लिए है जिनका अभी तक SSC MTS का एग्ज़ाम नहीं हुआ है, आगे एग्ज़ाम बाकी है। देखिए, अभी तक जितने भी शिफ्टों में SSC MTS का पेपर हुआ है, उन शिफ्टों में जो क्वेश्चन पूछे गए उसी लेवल के क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और आगे गारंटी के साथ कहता हूं, जिनका भी पेपर बाकी है यहीं से आपके बहुत क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाएंगे। इसलिए जिनका भी पेपर अभी एग्जाम होना बाकी है ना, पूरा वीडियो ज़रूर देखना। ये वाला वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक पूरा देखिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, फटाफट से अपने सभी क्वेश्चन कवर करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन मैंने ऐड किए हैं इस वीडियो में। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रो कबड्डी लीग चैंपियनशिप का आठवां सीजन किस टीम ने जीता? तो ये जीता दबंग दिल्ली ने। किसको हराया फाइनल में? पटना पायरेट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 का टोक्यो ओलंपिक में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? टोटल सात मेडल भारत ने जीते हैं, जिसमें एक आपका गोल्ड शामिल है, दो सिल्वर शामिल है, बाकी चार जो है ना वो ब्रॉन्ज शामिल है। भारत का रैंक जो था वो अड़तालीसवां था इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतरिया कहाँ का नृत्य है? ये क्वेश्चन एग्जाम में पाँच से छः बार रिपीट हो चुका है। असम का ये डांस है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धन विधेयक किस अनुच्छेद में है? ये आपका संविधान के अनुच्छेद 110 में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है? तो ये आपका बंगाल के कोलकाता में स्थित है। पश्चिम बंगाल के कोलकाता शहर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित बिरजू महाराज किससे संबंधित हैं? इनसे दोस्तों क्वेश्चन लगभग अभी तक पाँच से छः बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है बिरजू महाराज से। तो इनका संबंध है कथक नृत्य से। एक क्वेश्चन है कि बनिहाल दर्रा कहाँ पे है? तो बनिहाल दर्रा आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति निर्देशक तत्व ये किस देश से लिया गया है? ये आपका आयरलैंड देश से लिया गया है। वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिल्कुल ये क्वेश्चन आपके रिपीट होंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक पूरा ध्यान से देखिए जिनका भी आगे एग्जाम है SSC MTS का। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुश्ती खिलाड़ी रवि कुमार दहिया ने ओलंपिक 2020 में कौन सा पदक जीता? टोक्यो ओलंपिक 2020 में कुश्ती में खिलाड़ी रवि कुमार दहिया ने रजत पदक अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती थे। कब इन्होंने स्थापना की थी? अठारह सौ पिचहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ बासठ में मैसूर का शासक कौन था? हैदर अली सत्रह सौ बासठ में मैसूर का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम आईसीसी वर्ल्ड कप कब हुआ था? प्रथम जो आईसीसी वर्ल्ड कप है ये 1975 में हुआ था इंग्लैंड में, और इसे जीता था वेस्ट इंडीज टीम ने। इसके बाद जो दूसरा वर्ल्ड कप हुआ था 1979 में, वो भी वेस्ट इंडीज ने जीता था। और तीसरा जो हुआ था 1983 में, इसमें ये हैट्रिक कर सकते थे वेस्ट इंडीज देश, पर इनको रोका किसने था? भारतीय टीम ने, कपिल देव की टीम ने इन्हें रोक लिया था।
और उन्नीस सौ तिरासी में पहला वर्ल्ड कप इंडिया को जिताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तराइन का युद्ध किसके मध्य में हुआ था? तराइन का दो युद्ध हुआ था, एक हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में प्रथम युद्ध, दूसरा हुआ था ग्यारह सौ बानवे में द्वितीय युद्ध। प्रथम युद्ध, ये दोनों युद्ध मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य में लड़े गए थे। पहले युद्ध में मोहम्मद गोरी की जीत हुई थी, दूसरे युद्ध में सॉरी पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी, दूसरे युद्ध में जो है ना मोहम्मद गोरी छल से जीत गया था। Next question, test of my life ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? ये आपके क्रिकेटर युवराज सिंह की ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथकली किस राज्य का नृत्य है? कथकली की बात करें तो ये आपका केरल का नृत्य है। ये क्वेश्चन पाँच से छः बार रिपीट अभी तक हो चुका है। इस वीडियो में कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके सात सात आठ आठ बार रिपीट हो चुके हैं एमटीएस एग्जाम में, तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी बार रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमा मालिनी किस नृत्य से संबंध रखते हैं? तो इनका संबंध कथक और भरतनाट्यम दोनों से है। वैसे आपको एक बार ये पूछा जा चुका है, उसमें भरतनाट्यम ऑप्शन में दिया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि खुल्लम खुल्ला पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? खुल्लम खुल्ला पुस्तक की बात करें तो ये ऋषि कपूर जी की पुस्तक है, तो ऋषि कपूर यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? बात करें राष्ट्रपति की तो राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में टोटल बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमक्खी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसे हम एपीकल्चर कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन महाराष्ट्र का लोक नृत्य है? लावणी। ये वाला क्वेश्चन आपका चार से पांच बार रिपीट हो चुका है अभी तक एग्जाम में। लावणी ये महाराष्ट्र का नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ये आपका बीकानेर राजस्थान में मनाया जाने वाला महोत्सव है। और मरु महोत्सव भी ध्यान रखिएगा जैसलमेर राजस्थान में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महावीर स्वामी ने कौन सी उम्र में संन्यास लिया था? महावीर महावीर स्वामी ने 30 वर्ष की आयु में जो है ना संन्यास लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? ये आपका 8 अगस्त 1942 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल बेचारा जो फिल्म थी उसमें जो मेन जो टाइटल डांस था ना दिल बेचारा, उस डांस को कोरियोग्राफ किसने किया था? तो उस डांस को कोरियोग्राफ किया था फराह खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई ने पुरुष क्रिकेट टीम का कोच किसे बनाया है? तो ये बनाया है पूर्व क्रिकेटर और कप्तान रह चुके भारतीय क्रिकेट टीम के राहुल द्रविड़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की पहली महिला मुस्लिमा मुस्लिम शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान थी। ये इल्तुतमिश की बेटी थी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़सठवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसे मिला है? ये आपका रजनीकांत जी को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाबोधि जो मंदिर है ये किस राज्य में है? महाबोधि मंदिर ये आपका बिहार राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणगौर महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ये आपका राजस्थान में मनाया जाने वाला महोत्सव है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डायरेक्ट हिट ये किस खेल से रिलेटेड एक वर्ड है? डायरेक्ट हिट जो शब्द है ये क्रिकेट खेल से संबंधित है। और एक होता है डायरेक्ट फ्री किक जो कि फुटबॉल खेल से रिलेटेड है।
Next question, a suitable boy के लेखक कौन है? ए सूटेबल बॉय के लेखक हैं विक्रम सेठ और एक पुस्तक है अनसूटेबल बॉय, उसके लेखक हैं करण जौहर। ध्यान रखिएगा दोनों ही एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2022 में मनीष पांडे ने किस टीम से खेला था? आईपीएल 2022 में मनीष पांडे जो नई टीम थी लखनऊ सुपर जायंट्स, इससे ये खेले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वास्को डी गामा भारत की खोज कब किया था? वास्को डी गामा ने भारत की खोज चौदह में की थी, तो यहाँ पे चौदह आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहू जो त्यौहार है ये कहाँ मनाया जाता है? ये आपका असम में मनाया जाने वाला त्यौहार है। ये क्वेश्चन लगभग आठ से दस बार अभी तक रिपीट हो चुका है, जितने भी शिफ्टों में एग्जाम हुआ है आठ से दस बार ये क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 में आरबीआई का दोबारा से गवर्नर किसे बनाया गया है? ये आपका शक्तिकांत दास को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? तीस वर्ष होती है। लोकसभा के लिए होती है पच्चीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से गायक को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? लता मंगेशकर जी को सन 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था और इन्हें दोस्तों स्वर कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर, तो ये हो जाएगा आपका प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक जो तन्य धातु है वो कौन सी है? सबसे अधिक जो तन्य धातु होती है वो सोना होती है, तो यहाँ पे सोना आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण सन 1030 से 1010 ईस्वी के बीच में चोल शासक राजा राज चोल ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पन्ना टाइगर रिजर्व ये किस राज्य में है? ये आपका मध्य प्रदेश में है। इसकी स्थापना हुई थी 1981 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 तक भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन थे? मुकेश अंबानी थे। वर्तमान में अगर आपसे पूछे ना दोस्तों, अप्रैल 2022 के बाद से जो वर्तमान तक जो अभी है ना वो आपके गौतम अडानी हैं। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो ये हो जाएगा गुजरात राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो ये नए जो चुने गए मार्च 2022 से जो नए मुख्यमंत्री बने हैं ये भगवंत मान सिंह बने हैं, जो कि आम आदमी पार्टी से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग का युद्ध किया था, उस कलिंग को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? उड़ीसा, उड़ीसा के नाम से। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार किस अनुच्छेद में है? यह आपका आर्टिकल 12 से 35 में है और ये भाग तीन में है और ये कहाँ से लिया गया है? अमेरिका देश से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतलुज नदी और काली नदी के मध्य वाले हिमालय के भाग को क्या कहा जाता है? इसे कुमाऊं हिमालय कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 को किसने जीता? तो ये चार्ल्स लेक्लर के द्वारा बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीता गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? इनका संबंध है शहनाई वाद्य यंत्र से। Next question, train to Pakistan पुस्तक के लेखक, ये क्वेश्चन पाँच से छः बार रिपीट हो चुका है। खुशवंत सिंह की ये बुक है train to Pakistan. Next question है, पंडित राजेंद्र गंगानी ये किस नृत्य से संबंधित है? इनका संबंध है कथक नृत्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हीराकुंड बांध किस नदी पर बना हुआ है? ये आपका महानदी पर बना हुआ है जो कि उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत धारा कौन सी राशि है? विद्युत धारा एक अदिश राशि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हॉकी खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? हॉकी और क्रिकेट दोनों खेल में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा में अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के जो अस्थायी अध्यक्ष थे ये दोस्तों सच्चिदानंद सिन्हा थे। 9 दिसंबर 1946 को ये बने थे। स्थायी अध्यक्ष की बात करें संविधान सभा के तो वो थे doctor Rajendra Prasad ji. Next question है, 2021 में, 2021 दिसंबर में विपिन रावत का मृत्यु हुआ हो गया था, आपको पता होगा दुर्घटना में। वो किस पद पर थे? वो दोस्तों सीडीएस पद पर कार्यरत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक दोनों प्रकार की कोशिकाएं किसमें पाया जाता है? तो ये दोनों ही प्रकार की कोशिकाएं राइबोसोम में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में किसने पहला स्वर्ण पदक जीता है? अब देखिए, जो व्यक्तिगत स्पर्धा की बात करें तो उसमें पहला स्वर्ण पदक अभिनव बिंद्रा ने जीता है। वैसे अगर आपसे सीधा पूछे ओलंपिक में भारत ने अपना पहला गोल्ड किस टीम के द्वारा जीता गया था, तो भारतीय हॉकी टीम हो जाएगा, 1928 में जीता था। टोक्यो ओलंपिक 2020 जो हुआ है इसमें नीरज चोपड़ा ने जीता है भाला फेंक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ान योजना किस राज्य ने लॉन्च किया है? राजस्थान राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमजद अली खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो इनका संबंध है सरोद वादक यंत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन, म्यांमार की राजधानी, तो ये हो जाएगा नोएपियोडो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो ये हो जाएगा यकृत, जो लीवर होता है ये सबसे बड़ा ग्रंथि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट का वर्णन ये किस आर्टिकल में किया गया है? सुप्रीम कोर्ट का वर्णन आर्टिकल 124 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाहो जो डांस है ये कहाँ मनाया जाता है? लाहो नृत्य ये आपका मेघालय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? ये पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में। यहाँ पे मिसप्रिंट है, इसको सही कर लेना, यहाँ पे होगा महाराणा प्रताप। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर पश्चिम में भारत के कौन सा पड़ोसी देश है? उत्तर पश्चिम में भारत का अफगानिस्तान पड़ोसी देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महोत्सव में नौका दौड़ किया जाता है? नौका जो दौड़ है ना, ये ओणम जो कि केरल का एक महोत्सव होता है उसमें ये दौड़ की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शोषण के विरुद्ध अधिकार किस आर्टिकल में किया गया है? शोषण का विरुद्ध जो अधिकार है ये आर्टिकल तेईस चौबीस में मिलता है हमें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलकनंदा और भागीरथी नदियां कहाँ पर मिलती हैं? ये जहाँ पे मिलती हैं उसे देवप्रयाग बोलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरके में एसिडिक एसिड पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वातावरण का तापमान किस गैस के कारण बढ़ता जा रहा है? CO2, carbon dioxide gas के कारण। अगला क्वेश्चन है कि पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? इनसे बहुत बार क्वेश्चन आया एमटीएस में, सितार वादक है, ध्यान रखिएगा ये। तो ये इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन करवाए हैं मैंने आपको। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।